जाने 1 to 10 का महत्व यानि 1 से 10 तक के गिंती का महत्व क्या होता है तो धार्विक ड्रिष्टी से हर एक अंको का महत्व होता है एक का आर्थ होता है कि इस्वर एक है एक का आर्थ होता है कि इस्वर एक है और दो का आर्थ होता है कि इस्वर और जिव जन्तु यानि जिव इन दोनों को मिलने से ही विश्र का स्रिष्टी का निर्मान हुआ है प्रब्रमांड का निर्मान हुआ है जो इन दोनों को मिलने से हुआ है और तीन का अर्थ होता है कि तीन गों लोग है जो माने जाते हैं कि हमारे हाथ मतलब हमारे ब्रह्माणवे तीन लोग है एक स्वर्व लोग, दूसरा मिर्टू लोग, तूसरा पाताल लोग चार का अर्थ होता है धार्विक दिष्टी से कि हमारे चार बेद हैं पहला बेद रीग वेद उसकी बाद ये जूर वेद फिर साम वेद और अथर वेद रीग वेद जो प्रथम वेद है ये जूर वेद जो दूसरी वेद है और साम वेद जो तिसरी वेद है और अथर वेद अथर वेद जो चौती वेद है पांच का आर्थ होता है कि तत्व पांच होते हैं हमारा या कोई भी जीव जन्तु का या कोई भी सर्जिवों का सरीर पांच तत्व से मिलकर बना है छिति जल पावक, गगळकर देती से भी 5 पांच तत्वम मिलकर पunts exception मिलकर या देखते होको तो जल से भी बना हुए है पावक मतलब अगनी आगनी से स्रीर में भी अगनी है अगनी से बना हुआ है तो गोजन परिचता है पेट में जठ रागनी है पेट की अगनी को ओखलागन कहते हैं। इसके अलावे गगन एकास कभी कुछ थेंस थेजु हमारे दिखाई नहीं देता। समीर पांचवा है समीर जिसका आर्थ होता है जिसका मतलब होता है वायू यानि वायू भी हमारे सरीर में है वैसे भी हम लोग सांस लेते हैं तो हमारे सरीर में वायू जाती है तो वायू भी जरूरी है और छे का आर्थ होता है कि हमारे यहां छे रितु हैं जो एक वर्स में छे रितु होती हैं, ग्रिश्म रितु, वर्सा रितु, पसंत रितु, सरद रितु, हेमंत रितु और सीसिर रितु, ये छे हमारे रितु हैं, जो छे से परकड पता चलते हैं और साथ अंक का महत होता है कि साथ का तात्पर होता है कि एह हमारे संगीत के साथ सूर हैं इसे सारे गमा पदनी सा यानि सारे गमा पदनी सारे गमा पदनी सारे गमा पदनी सारे गमा पदनी संगीत का ले धुन है सारे संगीत इसी सारे गमापदनी पर होते हैं तो ये साथ अंक हमें सारे गमापदनी को दरसाता है जिससे हमारे सारे सूर समंधित है और आठ का अर्थ होता है कि एक दिन और एक रात में आठ पहर होते हैं दिन में चार पहर और रात में चार पहर यानि एक पहर तीन तीन घंटा के तभी तो तीन चरू का बारा होगा एक घंटा में एक घंटा अब एक घंटा दू घंटा अब एक तीन चार तीन घंटा यानि तीन घंटा मिलकेर एक पहर बनाता है और इससे तीन घंटा मिलकेर जब एक पहर बनाता है तो बारा घंटा में चार पहर गुए उसी तरह से रात में भी तीन घंटा का एक पहर होता है और दिन में भी तीन घंटा का एक पहर होता है और दिन और रात मिलाकर आठ पहर होते हैं नौ का आर्थ है, नौधा भक्ति से समंधित है, नौ का आर्थ पहने का मतलब नौधा भक्ति से लिया गया है, और दस का महत्व है कि हमारे दस दिसाएं होते हैं, वह से तो हम लोग चारी दिसाएं जानते हैं, उत्तर दचिन पूरव पच्छिम, लेकिन नहीं, दस दिसाएं होते हैं सुनिए ध्यान से उत्तर दर्चिन पूरव पच्छिम आकास पताल नेत्रित्य वायव इसान अगने इसके लावे दिखपाल भी दस होते हैं मतलब इसके रखने वाले इसके कौन परमुख होते हैं कि अभी इन दसों दिखंव के मालिक तीन 100 दिखंव के मालिक का नाम इंद्र यम उविएर अरून बलकी बरून तोल और भरम्भाव भीष्णू रुद्र अगनि नेत्रितृ और। यह दसों इन दि使ां के मालिक होते हैं तो दस दिखाए कैसे हूंगे हम देखती हैं तो चार दिशा है तो हम लोग जैनते हैं उत्तर दशिन पूरूप पच्छे इसके लावे चार कोन होते हैं और उपर नीचे एक दो एक आस्मान और एक नीचे धरती निलाकर दस हुमें तो यही था एक से दस तक के महत्व, एक से दस तक के बढ़ों का अर्थ, एक दू, तीन, चार, पांच, छे, सार, आठ, नव, दस, हमने सभी का महत्व और इसका अर्थ बता दिया, तो आप इसी तरह से और मेरे बढ़ियों को देखते जाएं, और सबस्क्राइब करना ना तक के और चीजों का आप अर्थ, बढ़े ऐसे हमसे जान सकते हैं, सकें,